किसी व्यक्ति के जीवन में उद्देशों लक्षों का होना बहुत आवस्यक होता है क्योंकि यही हमें कार को सिद्ध करने की प्रेणा देते हैं हमें से बहुत सारे परिक्षार्ती, उत्तर प्रिदेश की सबसे बड़ी परिक्षा UPPCS का एक सपना देखते हैं आपने देखा होगा आपके अगल बगल बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिन्होंने इन सपनों को साकार किया है जब हम कोई लक्ष बना लेते हैं तो कितनी भी कैसी भी परिस्तितिया हो वो हमारे लक्ष को भेदने में बाधक नहीं हो सकती आपने देखा होगा बहुत बिप्रीत परिस्तितियों में लोगों ने पढ़ाई की और पढ़ाई करके उन्हीं बिप्रीत परिस्तितियों में उन्होंने चैन पाया और आज वो हमारे लिए, हमारे समाज के लिए एक उधारण है, एक प्रेणा है हमें अभी ऐसे ही उधारानों से सीख के आगे बरादा है जब हम किसी परिछा की तयारी करते हैं तो सबसे महत्तपूर होता है कि उस परिछा के बारे में जो एक महत्तपूर जानकारी होनी चाहिए वो जानकारी आपके पास होनी चाहिए Target Blend Online Institute के ऐसा ही मंच है जिसके माध्यम से हमें लगातार प्रियास करते हैं कि प्रिदेश की कोई भी परिक्षा हो जितनी जरूरी जानकारी परिक्षारती के पास पहुँचनी चाहिए जितना मटेरियल परिक्षारती के पास पहुँचना चाहिए वो निश्चित रूप से आपके पास पहुँचे चाहे आप कितने भी दूर दराज के छित्रों में क्यों न रह रहे हो हम आपको सिच्छा और समाज की मुखधारा से जोड़ने का पूरा प्रियास करते है भले ही परिस्तितियां कितनी भी विप्रीत क्यों न हो ऐसा ही एक प्रियास लेके आज मैं आपके समख छुपस्तित हूँ PCS की परिक्षा 2020 को लेके प्रमुख किताब हैं कौन सी होनी चाहिए प्रमुख नोट से कौन से होने चाहिए आपकी सठीक रणनीती क्या होनी चाहिए आपका एक अच्छा समय प्रिवंदन कैसे हो सकता है और किन-किन चीजों को आपको ध्यान पर रखना है इनी सब चीजों परिवारे में मैं आपसे एक बात करने चलना हूँ संचित लेकिन बहुत महत्पूर बात सफन होने के लिए थोड़े से अत्रित प्रियासों को करने की जरूरत है और उन अत्रित प्रियासों को विवस्तित धंग से और अच्छी सामगरी के साथ करने की जरूरत है और हम अपनी सफलता को निश्यत कर सकते हैं आईए ऐसी कुछ बातों पर हम लोग चर्चा करते हैं आज अगर हम देखें तो बजार में इतनी साजा पाठ्थ सामग्री उपलब्ध है कि जब हम बजार जाते हैं तो हम confused हो जाते हैं यदि हम अपने senior से राय लेते हैं या हम अपने teacher से राय लेते हैं तो प्रितेग व्यक्ति अपनी capability के हिसाब से या उस अपनी पसंद के हिसाब से आपको अलग-लग पाठ्थ पुस्त के बताता है या अलग-लग notes आपको suggest करता है और आप देखते हैं कि खरीते खरीते कमरे पर और हमारी मेज पर पढ़ने वाली मेज पर इतनी ज़्यादा पाठ्थ पुस्त के हो जाती हैं कि वो हमारे अंदर भरम पैदा करने लगती हैं कि क्या हम सही दिसा में जा रहे हैं क्या हमने अपनी पाथ सामगरी कर चुनाव सही किया है कि नहीं किया है। इसी महातपुर बिंदू पर आज मैं बात करने वाला हूँ कि हमारे पास कितनी सीमित सामगरी हो, कि हम चैन के नजदीक पहुंच सकें और हमें अत्रिक्त पढ़ने की कोई भी आवसकता ना पढ़े। आएए शुरुवात करते हैं सबसे पहले प्रमक पुस्तकों से। प्रारमक मुक परिच्छा के लिए जो भी आपकी महातपुर पुस्तके होनी चाहिए उन सब की एक में सूची आज आज आपको प्रदान करता हूँ और इन पुस्तकों के अलाबा बहुत सारे लोगों को देखा गया है कि वो सुरू से सारी NCRT पढ़ते हैं तो मैं आपको ये भी बताऊँगा कि NCRT में आपको किस-किस विषय में कौन-कौन सी NCRT पढ़ने की जरूरत है सबसे पहले यदि हम लोग पुस्तकों से सुरूबात करें तो देखिए यहां पे लिखा हुआ है इथियास विषय को लेकर यदि हम सुरूबात करें और विषय इस्तियास के लिए दीनानाथ वर्मा जी की जो किताब आती है आप उसको भी ले सकते हैं इसके अलावा इथियास में प्रारम्ब को मुख परिक्षा के लिए यदि हम लोग देखे हैं यह महती भूम का निवाएगी इथियास विषय की तयारी में इससे ज़्यादा भी हमें पढ़ने की जरूरत नहीं है इसमें भी बहुत सेलेक्टिट चीज़ पढ़ने की जरूरत है अगले विडियो के माध्यम से मैं बताऊंगा कि कहां से आपको चीज़ों को कैसे तयार करना है अब इस प्रकार के विडियों की एक किरम आज से सुरू हो रहा है जो लगातार मैं आपको देता रहूंगा दूसी बात अर्थमिवस्था के लिए अधि हम लोग देखें तो अर्थमिवस्था के लिए रमेश सिंग की एक किताब आती है रमेश सिंग जी की आप किताब लीजिए और तक्षा 9-12 तक की NCIT आप पड़ते हैं तो अर्थमिवस्था का जो आपका पूर्शन है वो आराम से आपका तयार हो सकता है राजमिवस्था के लिए अगर हम लोग देखें तो तक्षा 9-12 तक की NCIT के साथ TMH पब्लिकेशन में एम लक्षमिकांती जी की किताब आती है बहुत सारे प्रस्षार्थियों की प्रिय किताब है और वास्तव में यह किताब उस चीज को डिजर्व करती है अगर आप एक किताब पड़ते हैं तो राजमिवस्था में जो भी आपकी जो हैं मुस्किले हैं वो बहुत आसानी से यहां से दूर हो सकती है पर्यावनें परस्तकी के लिए एराग भरूचा जी की एक किताब आती है जो टेक्स्ट रूप में बहुत जवर्जस्त लिखी गई है और एराग भरूचा जी के लावा इगनू के नोट्स भी आप ले सकते हैं यदि आपके वल PCS की तैयारी कर रहे हैं तो प्री और मेंस के लिए एराग भरूचा की किताब आप ले सकते हैं लेंग्वेज अगर आपको थोड़ी सी कठिल लगे तो सरनल लेंग्वेज के लिए आप परिक्षा बाड़ी की किताब भी देख सकते हैं लेकिए परिक्षावाणी की जो किताब है, वो प्रारंविक परिक्षा की तथ्थों को तो पूर कर देगा, लेकिए मुख परिक्षा की तथ्थों में यहाँ पर आपको दिक्कत होगी, तो हम यह कैसकते हैं कि एराग भरुग जाओ प्रिक्षावाणी की किताब को अगर हम एक कॉम्मिनेशन के रूप में ले लें तो पर्यावर्ण और परिस्तितकी के जो हमारा पोर्षन है वो पोर्षन हमारा आराम से पूरा हो सकता है, कम्प्लीट हो सकता है इसके अलाबा और विश्वक के अगर हम बात करें भारती कलाईवम संस्कृति के लिए नितिन सिंगानिया जी की जो किताब आती है वो बहुत अच्छी किताब है विगत बर्सों में अगर हम लोग देखें तो प्रारंविक परिक्षा के साथ मुख परिक्षा में भी जितने प्रिष्णे कलाईवम संस्कृति से आये है नितिन संगानिया जी की किताब ने उसको पूर किया है तो यह उपयोगी किताब आपके लिए हो सकती है अगले किरम में विज्ञानिवम प्रादुगगी के लिए सीलवन्द सिंग की किताब आती है यह भी TMH Publications की किताब है और प्रादुगई की का पूरा हिस्सा सीलवन्द सिंगी की किताब से आपका पूरा हो जाएगा भारतिय सामाजिक संस्था है तेजिसकर पांडे जी की जो किताब आती है काफी अच्छी और सरल भासा में किताब लिखी गई है आराम से किताब समझ में आती है इसकी भासा सेली भी बड़ी आराम से समझ में आती है, तेजिसकर पांडे जी की किताब आप भारतिय सामाजिक संस्थाओं के लिए ले सकते हैं, नीती सास्त के लिए लेक्सिकॉन की किताब आती है, आप मारकेट में जाएए, और लेक्सिकॉन की किताब के लिए कहेंगे, तो आपको यहाँ मिल आएगी नितिसास्त के लिए और सेकेंड आर्सी की जो महत्पूर रिपोर्ट है चौथी रिपोर्ट वो भी आपके लिए यहां पर महत्पूर है इसको भी आपको पढ़ना है यहां से आप पूरा ओवर्व्यू तै कर सकते हैं इथिक्स के लिए नितिसास्त के लिए उत् कुछ आकड़े ऐसे होंगे जिनको आपको लिखना पड़ेगा मुख परिक्षा में तो वहां पर आप उत्तर प्रदेश विशेष घट्ना चक्र से पूरा कर सकते हैं अरेंजिमेंट तथ्यों का बहुत अच्छे से किया गया है और भारतिय जनसंख्या इवं नगरी करण की जानकारी है वो परिक्ष्षा भारी की किताब से आप यहां पर पूरा कर सकते हमें सवह बहुत बहुत बैहतरीन तरीके से लखी अच्छी है इसके अलावा यदि हम लोग देखें तो बहुत सारे न्यूज पेपर ऐसे हैं जैसे सटेडे को जो हस्तचेप पेपर आता है वो निवन्द के लिए आपके लिए बहुत कारगर सिद्ध हो सकता है मैंने यहां पर उसको लिखा दी है करेंट अभी है इसके लिए योजना कुरुक्षेत और हस्तचेप के अलावा एक जो समाचरपत जो आपको बहुत अच्छा लगता हो और एक मैगजीन आपको परना बहुत आवस्यक है प्रत्योक्तादरपड क्रॉनिकल हिंदी माध्यम के लिए आप इन दोनों में से कोई एक मैगजीन को प्रिफर कर स सकते हैं दोनों ही मैगजीन का कंटेंट अच्छा है बसरते भासा सेली आपको उसकी समझ में आने चाहिए इसके बाद जो हम आगे बढ़ते हैं तो भूगोल देखें भूगोल के लिए प्रारंबिक परिक्षा के कॉम्बो को हम लोग देखें तो महेस बैड़बाल और आपके लिए बहुत महत्पूर होगी जिससे आपके प्रारंबिक परिक्षा के बलकि मुख परिक्षा के लगवग लगवग सभी तत्थों को अच्छे से आप समावेशित कर सकते हैं अध्यान कर सकते हैं पर सकते हैं इसके अलावा 6-12 तक की NCRT भी आपको पढ़नी है और लाखों लोगों की यहां से मदद कर रहे हैं आप लोग लाबान बित हो रहे हैं तो आलोक सर के जो 79 वीडियोज हैं जोगरफी के और उनके जो नोट्स हैं विथ नोट्स अगर आप यह पढ़ते हैं तो मैं वादा करता हूँ जोगरफी में इसके अलाबा आपको किसी भी पढ़ने की आवसकता नहीं है देखने की आवसकता नहीं है यह 79 वीडियोज आप सभी के लिए पब्लिक हैं आलोक सर की तरफ से और इनमें से 31 वीडियोज के नोट्स भी पब्लिक कर दिये गए हैं बाकी वीडियोज के नोट्स धीरे धीरे पब्लिक किये जा रहे हैं तो भूगोल में जो आपको पूरी तैयारी करनी है, उस पूरी तैयारी के लिए इस 79 वीडियोज और आलुकसर के जो नोट्स हैं, ये आपके लिए बहुत महत पूरो कारगर सिद्ध होंगे, इसके अलाबा पुस्तकों पर मैंने यहाँ पे चर्चा आप से की हैं, PCS प्रारंविक के वो मुख परिक्षा के बिगत बर्षनों के सामन अध्यन के सॉल्ड पेपर जो है, वो भी यहाँ पर आपको लेने हैं, जो आपके प्रारंविक और मुख परिक्षा दोनों के लिए कारगर सिद्ध होंगे, और प्रारंविक परिक्षा में जो मुख परिक् तो हम प्रारंबिक और मुख परिक्षा की जब तयारी करते थे, तो यह दोनों ही परिक्षां PCS की काफी समानताय लिए हुए थी, यदि हम प्रारंबिक परिक्षा का पेपर देखें, तो वहाँ पर सामान अध्यन के जो आपके पेपर होते थे, वह बहु विकल्पिय यारी हमें करनी होती थी, बदले हुए प्रारंबिक और मुख परिक्षा की तयारिया हम अलग-अलग करें, तो निश्चित रूप से हम यहाँ पर गल्ती कर रहे हैं, क्योंकि यदि हम लोग देखें, इथियास, भूगोल, विज्ञान, भारती सम्मिधानिवम, राजवस् यहाँ पर बरतमान जो पाठ्ट करम है, हमने यह सोचा की प्रारंबिक यह को मुख परिक्षा लग-लग है, तो हम एक महती बहुत बड़ी गलती कर रहे हैं, क्योंकि तथ्छों का समाब इस है, और आपका पाठ्ट करम ऐसा है, कि अब आपको प्रारंबिक को मुख के माध्यम से देनी है तो यहाँ पर प्रारंबिक परिच्छा के साथ हमारी मुख परिच्छा की तैयारी हमें करनी पड़ेगी तभी पाठिकरम का एक जो संपूर ओवर्विव है वो हमें समझ में आएगा और हम बहतर कर सकते हैं आप मैंसे बहुत सारे लोग ऐसी गलती करते हैं मैंने देखा है कि सर हम पहले प्री तो तैयार करें फिर मैंस तैयार करें अगर आप प्रियास कर रहे हैं तो प्रारंब से ही प्रियास आपका गलत है आप प्री कम मैंस दोनों ही तैयार करें यह आपके लिए महती जरूरी है क्योंकि प्री निकालकर आपको किसी को त्यारी आपको करनी है लिखित परिक्षा के लिए अगर हम लोग देखें तो प्री और मेंस की तैयारी का एक साथ होना बहुत जरूरी है बदले हुए पात्यकरब्व है दूसरी बात अध्यान में निरंतर्ता होना आणिवार है देखें अध्यान में निरंतर्ता से हमारा आसा है कि बहुत सारे सदसाप में से ऐसे होंगे जो इससे पहले कहीं कोचिंग कर चुके हैं या उन्होंने एक दो बार प्रियास किया है या वो मुख परिक्षा आपनी दे चुके है या मेंस के पाठकरम में बहुत सारी चीज़ें आपकी करेंट से अपडेट होती है अगर हम पूरे मेंस को उठा के देखें तो 50% के आसपास का पाठकरम ऐसा है जो लगवग लगवग विश्यों में आपका करेंट से अपडेट होता है तो अध्यन में निरंतरता होनी बहुत जरूरी है आप किसी न किसी ऐसे माध्यम से जरूर जोड़े रहे जो निरंतर हो और एक कंटिनुटी में आपको अपडेट करता रहे आपके पाठकरम को अपडेट करता रहे भले ही आपने कितने ही अच्छे से पढ़ाई क्यों न की हो एक्जाम रूम का प्रेसर ऐसा होता है कि आप सरलतम चीजों में गलती करते हैं आप देखते हैं कि जो किसी ने गलत नहीं किया वो आपसे गलत हो गया ये human errors होती है हम जब किसी चीज को take for granted लेते हैं तो निश्चित हम उस रूप में गलती करते हैं उस बात में गलती करते हैं तो पढ़ाई लिखाई में जब तक आपका चैन नहीं हुआ एक-एक तथ आपके लिए महत्पूर है चाहे वो आपने कितनी भी बार पढ़ा हो लेकिन आपको उसका अध्यन करना है उसकी practice करनी है और निरंतरता के साथ उससे जोड़ा रहना बहुत जरूरी है क्योंकि वो तथ निश्चित रूप से आपके काम आएगा तेसी बात समय प्रवंदन पर जब हम बात करते हैं time management आपका कैसा हो आप में से बहुत सारे लोग क्या करते हैं कि समय प्रवंदन को घंटे के हिसाब से बनाते हैं हम दिन में आज 12 घंटे तयारी करेंगे है ना घंटे के हिसाब से लेवर किया जाता है मजदूरी किया जाता है घंटे के हिसाब से जब समय प्रवंदन आप करते हैं अपनी पढ़ाई का तो यह बहुत उवन बाला होता है कभी भी आपको ऐसा नहीं करना चाहिए बलकि आपके अध्यान का जो समय प्रभंदन होना चाहिए, वो अध्यान का समय प्रभंदन हमेशा आपका content के हिसाब से होना चाहिए, कि आज हमें इतने content को तयार करना है, आप पहले छोटे-छोटे लक्षों को लेके पढ़ाई शुरू करिए, छोटे-छोटे contents को लेके तो हो सकता है आप उसको तीन घंटे में ही पूरा करना है, जब हम घंटे के हिसाब से पढ़ाई करते हैं, तो वो हमारे उपर एक अत्रित्य दवाव देता है, अच्छे परिक्षार्ती जो भी होते हैं, कभी उनकी पढ़ाई लिखाई का जो लेखा जो खाए, वो घंटों में भी आप ज़्यादा पढ़ाई कर सकते हैं, कंटेंट के हिसाब से, अगर हमने सुबह से तैकल लिया कि आज हमें 12 घंटे परना है, तो यह जो 12 घंटे का जो मनोवग्यानिक दवाव हमारे उपर होता है, वो हमारे कंटेंट को तयार करने में बाधा पहुंचाता है, तो ज़्यादा तयार कर पाएंगे और ज़्यादा अच्छे से कर पाएंगे, देखिए, सटीक विसले सर के साथ लेखन सैली का होना आवस्चक है, जैसे जब भी हम मुख परिक्षा के पृष्णों को लिखेंगे, जो आप सुरू से तयार करने हैं, तो सुरू से ही कोसिस कि जो तक्त्रात्मक रूप से आप चीज़ें पर रहे हैं, उसको एक पहरा ग्राप में लिखने की कोसिस करें, हैना, एक पहरा ग्राप में हम कैसे इन चीज़ों को लिख सकते हैं, क्योंकि एनालिटिकल पावर और विसलेसन जो आपका है, वो बहुत जरूरी है, अब वार आने की पारंबारता होती है, उत्तर प्रदेश में बहुत सारे लोग ऐसे तयारी करते हैं, कि वो घतना चक्र ओरियेंटेट होते हैं, हैना, पुरुबाव लोकन पर लिया, हम पास हो जाएंगी, गलत प्रिवित्ति हैं, हैना, क्योंकि प्रिश्णों के में जो रिपी तो ही घ्ञान का समावेस अगर अच्छे से आपके अंदर होगा, तो आप इन प्रिश्णों को बहतर तरीके से हल कर पाएंगे, तो प्रैक्टिस के रूप में तो आप उन प्रिश्णों को चुन सकते हैं, लेकिन पहले जैसे हम इन प्रिश्णों पर डिपेंड़नी हो सकत क्योंकि ऐसा आवस्चक नहीं है कि पृष्ण आग के रिपीट हो तो नए पृष्ण उस पाठिक्रम से कैसे बन सकते हैं जो आप पर रहे हैं उस अध्याय से नए पृष्ण कैसे निकल सकते हैं सोचने की सक्ति को थोड़ा सा बढ़ाना है और उन पृष्णों को वहां से नि तो आठ माए है आज से करो या मरो की इस्तिति है मैं प्रारंवी को मुक परिछा दोनों के समय को जोड़के बता रहा हूँ और आठ माए परियाब थे अगर आप सतीक तरीके से परते हैं सतीक विसलेसर के साथ परते हैं एक पाठ सामेगरी के साथ परते हैं तो आठ माए आ तालोकसर के द्वारा और बहुत सारे अध्यापकों के द्वारा आपको कुछ ऐसे वीडियो प्रदान के जाएंगे जो आप सभी लोगों के लिए जरूरी है अगर आप घर बैटके पढ़ाई करना चाहते हैं तो संस्थान पूरी तरीके से आपके साथ है हम लगातार ऐसी को अगर आपको नहीं परनी है अगर आप सोच रहे हैं कि सर आपने इतनी सारी किताबों की लिष्ट दी देखे यह लिष्ट मैंने इसलिए दी क्योंकि आपके कंफूजन से बचने के लिए मैंने लिष्ट दी आप कुछ भी मार्रकेट से ना उठाएं आप किसी भी सामिपग प्रिजन्ट नहीं है हम दूरस्त माध्यम से कुछ प्रमुक किताबों को आपको बता सकते हैं इसके बाब जूद अगर आपको तयारी करने में कोई दिक्कत आ रही है तो दिल्ली के जो सबसे अच्छे मेंटर से हमनों को इस मंच पर लाकर खड़ा किया है हमनों को इखटा क्योंकि अभी तक के हिस्से में मैंने आपको यही बताया है कि आप सोयम से कैसे तयारी करते हैं और आगे भी ऐसे कई वीडियो हम देंगे आपको जिससे आपती तै कर सके कि हां तयारी की जा सकती है लेकिन आपके मन में थोड़ा सा भी डाउट है कि सरी 22-25 किताबों में से कैसे मैटर को परना है कैसे सामगिरी को निकालना है कैसे हम चीजों को पूरा करें तब आप बिल्कुल भी परिसान मत हो यह आपको दिल्ली और इलावाद आके डिर लाख रुपे एक बैच के लिए खर्च करने की जरूरत नहीं है बहुत नियूनतम फीस में हम आपको यह की तैयारी करनी है बलकि मेरा सुझा होगा कि आप प्रिलिम्स की तैयारी ना करें आप प्रिकम्मेंस की तैयारी करें हाला कि आपकी डिबांट पर दोनों ही तरह के बैच यहां पर उपलब दे अगर आप प्रिलिम्स की तैयारी करना चाहते हैं तो आप इस नंबर पर परिक्षा की कख्षाएं देने चल रहे हैं, लगबग लगबग चार विशो की कख्षाएं, चारो पेपर की कख्षाएं एक साथ सुरू हो रही हैं, और प्रारंबिक परिक्षा में डेली 5-6 क्लासे जा रहे हैं, एकदम discipline और अनुसासन में बैच चल रहे हैं, कोई इसमें सम समस्या नहीं है, अगर अभी आप प्रिवेश लेना चाहें, तो प्रिवेश अभी 4-5 दिन हुआ है एक क्लासे संचाले थोन में, तो प्रिवेश प्रिक्रिया लगातार खुली हुई है, कहीं कोई समस्या नहीं, इस्क्रावलिंग पर जो नंबर चल रहे हैं, उन नंबर्स तो निश्चे रूप से Target with आलोक Online Institute आपके साथ है, इस अपने को साकार करने के लिए, अगर आप स्वयम से कर सकते हैं बेना कोचिंग के करना चाहते हैं, तो भी Target with आलोक Online Institute आपके साथ है, मैं वादा करता हूँ, कोई भी कसर नहीं छोड़ूँगा, प्रतेप परिक्षा के ल जिसमें, यदि आपके अंदर जजबा है, आपके अंदर potential है, अगर आपने ऐसे लक्ष को बादा है, तो मैं वादा करता हूँ, हमारी तरफ से कोई कमी नहीं आएगी, बस नीचे कमेंट करके लिख दीजिए कि हाँ हम तयार हैं, अगर आप लोगों ने लिख दिया कि हाँ सभी लोग देंगे कि आप घर बैठे भी तयारी कर सकते हैं, लेकिन अगर थोड़ा सा भी doubt है मन में, तो बिलकुल भी देर मत करिएगा, बस नीचे लिखिये केवल की तयार है, बाकी हमारी टीम को क्या करना है, हम आपको बताएंगे, आप बिलकुल भी इन चिंताओं को छ अलग होता है, जब किलास में टीचर्स पढ़ाते हैं, तो आपको बताते हैं कि कुष्चन की मेंस की फ्रेमिंग आपको कैसी करनी है, पिसले साल कहां से IIS और PCS में कुष्चन आपको बने है, कितनी आसानी से हम इस कुष्चन को लिख सकते हैं, धाईसो सब्द में हमें कैस लिखना है, दोसो सब्द में कैसे लिखना है, प्रारंबिक परिक्षा के नोट्स पूरी तरह अलग है, और मुख परिक्षा के नोट्स पूरी तरह अलग है, अलग अलग प्रिवित्ती के आपके नोट्स बनाएगा है, अलग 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 फैकल्टी रखी गई है, प्रारं प्रारणभी कोमक्परिक्चा का एक भी पृष्ण बाहर नहीं होगा जसको आप कवनना कर करेंगे हैं और अनुर्णमने में कि नहीं थे घृतіш वरिएन के यहिसे सभी नोट्स को धीर-धीर में करेंने लिए को कोई भी समस्यास में ना है तो इनी अरंद सुब कामनाओं के साथ पहले वीडियो में की गई बातों को मैं समाथ करता हूँ उम्मीद है आप लोगों के बाते अच्छी लगी होंगी और निश्चित रूप से आपके तैयारी में सहायक होंगी नीचे अपने कमेंट्स जरूर दीजिएगा संस्थान के लिए आपके सुझाओं हमेशा जरूरी है और यह भी लिखिएगा कि क्या आप हम लोगों से चाहते हैं हम कैसे और बहने के लिए हम तैयार है करने के लिए हम कभी भी पीषे नहीं है केगे बस आप अपने सुझाओं सादर जो है प्रेसित करिए और आपके इनी सुझाओं से हमें तै कर पाएंगे कि आपके लिए क्या जरूरी है और क्या अनुबार है इनी सुझाओं के साथ बहुत बहुत धर्नवाग नमस्का